एक चीज आप से भी को बताना चाहूंगा अभी जैसा की लगातार अलग-अलग RTI में आपने देखा होगा कि जो आई वीपेस है इसको बैंक रिपोर्ट करें अपनी वेकंसी ठीक है तो अगर आप कोई RTI डालोगे तो आपको पता लेगा कि कौन-कौन से सिया घ्रट को कि अभि तक अपनी वेकंसी को रिपोर्ट किया है या नहीं किया है किसीने इंक्रीस कर दिये इनकीकी स सिन नौट रिपोर्ट और ने अपनी वेकंसी अ को दिये है तो अभी इससे सलसले में यू को बैंक यहां पर थोड़ीज bakayım फेडरेशन है इनोंने जो plea क्लिरिकल में 150 एडिशनल वेकंसी जो हैं इनको अपने जो इंटेंट है उसमें आगे भेजा है और आप यह मानकर चलें कि एक अपरेल को जब आपका रिजल्ट रेनाउन्स होगा एक अपरेल 2030 को तो मैक्सिम्म लोगों का इस बार क्लिरिकल में सेलेक्शन होगा क्योंकि जिस आपका होगा और एक बार एक अपरेल को जब सारे फीगर्स एनाउंस हो जाएंगे तब ही पताल बाएगा कि कितनी कितनी यहां पर होई है और मैं जरू कहूंगा कि आप में अगर अच्छे से मितना मेंस का विपर दिया है तो वैलन गूट आपके चांसे काफी अच्छे का कर लेना यहां पर आपको जनरल अवेरनेस एक साल के लिए जितने भी आज 2023 में एक्जाम सोंगे इस पूरे साल में वो सारे इस सिंगल करेंट अफिर्स के पैकेज में कवर होंगे प्लस आपको जो डियाई है आपका फाउंडेशन डियाई काफी अच्छे से आप कवर कर सक तो यह आपको किवल 299 में मिल जाएगा और जो LIC का एक्जाम है इसमें इंसुरेंस अफिरनेस है यह भी आपको मिल ला है तो आप इनमें रिनोल करें और अपनी अच्छी प्रिपेशिन करें यही आप सभी के लिए मैं गुड लग और विशेज दूँगा थैंक्यू सो